iPhone से जब भी कोई कॉल प्लेस करते हो तो म्यूट तो आप कर सकते हो, लेकिन अगर आपको उस कॉल को होल्ड पे रखना है तो वो ऑप्शन कहीं पे छुपा हुआ है एंड उसको एक्टिवेट करने के लिए ये जो म्यूट आइकन है इसके ऊपर आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है। जैसे आप इसको लॉन्ग प्रेस करोगे ये वाला कॉल होल्ड पे चला जाएगा। तो म्यूट का जो ऑप्शन है वो तो ईजिली मिल जाता है, लेकिन होल्ड का जो ऑप्शन है वो इसमें छुपा हुआ है।